हम कर रहे हैं इलेवेंथ होम साइंस का चैप्टर नंबर फाइव, कपड़े हमारे आसपास। पिछले वीडियो में हमने बात की थी इसके इंट्रोडक्शन की और हमने बात की थी रेशा किसे कहते हैं, सूत किसे कहते हैं, फैब्रिक यानी हम कपड़ा किसे कहते हैं और वस्त्र उत्पाद क्या होते हैं, फिनिशिंग क्या होती है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे रेशे के गुणों की। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, मैंने आपको एक लाइन डायग्राम बताया था कि पहले मूलभूत इकाई क्या है, उसके बाद क्या आता है और उसके बाद अंतिम है फैब्रिक। उस लाइन डायग्राम को एक बार हम रिपीट कर लेते हैं क्योंकि पूरे लेसन के दौरान बार-बार हम रेशे की, फाइबर की, सूत की, यान की, इन सब चीज़ों की ही बात करने वाले हैं। ठीक है, तो पहली जो मूलभूत इकाई थी वो हमारी क्या थी, हमने बात की थी रेशा, है ना, जिसे हम कहते हैं आम भाषा में तंतु और इंग्लिश में हम इसे कहते हैं फाइबर। तो बच्चों आपको ये चीज़ याद रखनी है कि किसी भी वस्त्र को बनाने के लिए, किसी भी फैब्रिक को बनाने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है जो हमें चाहिए, वो क्या है, रेशा। रेशे से फिर किसका निर्माण होता है, सूत का, ठीक है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं यान, ओके, और इसे हम आम भाषा में धागा या थ्रेड कहते हैं। और उसके बाद हमारा जो अंतिम उत्पाद है वो क्या है, फैब्रिक यानी कि कपड़ा। इसे आपको लर्न करना बहुत ज़रूरी है। छोटा सा लाइन डायग्राम है, आपके बुक में नहीं दिया हुआ, लेकिन आपके लिए समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बार-बार हम जब इन चीज़ों की चर्चा करेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आपको एक सिंपल से मेथड से इसको याद रख लेना है। एफ वाई और एफ। एफ से हमारा फाइबर है ना, जिसे हम कहते हैं रेशा, वाई से यान जिसे हम कहते हैं सूत, और उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट फैब्रिक है ना, यानी कि कपड़ा। एफ वाई एफ, आप इस ट्रिक से इसको याद रख सकते हैं। तो जैसा कि हमने अभी भी बात की कि हमारी जो मूलभूत इकाई है वो क्या है, फाइबर यानी कि रेशा। तो अब हम बात कर रहे हैं कि रेशे के गुणों की, क्योंकि जो रेशे का गुण है वो ही कपड़े के गुणों को निर्धारित करता है। रेशा अच्छा है तो कपड़ा भी अच्छा बनेगा, रेशा घटिया किस्म का है तो कपड़ा भी घटिया किस्म का ही बनेगा। तो कपड़ा कैसा बनेगा ये किस पर डिपेंड करता है कि रेशा कैसा है यानी कि फाइबर कैसा है, उसी से हमारा फैब्रिक बनेगा। रेशा सचमुच महत्वपूर्ण और उपयोगी हो, इसके लिए उसे भारी मात्रा में उपलब्ध होना चाहिए और किफ़ायती होना चाहिए। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है रेशे की कि रेशा जो है वो इकोनॉमिकल होना चाहिए, किफ़ायती होना चाहिए, अफोर्डेबल होना चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा महंगा नहीं होना चाहिए और अधिक मात्रा में उपलब्ध होना चाहिए, यानी क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए, तभी उससे जो कपड़ा बनेगा वो बहुत ज़्यादा महंगा नहीं होगा और उपभोक्ता की दृष्टि से वो अफोर्डेबल होगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है रेशे की, बहुत ही महत्वपूर्ण गुण है। देखिए बच्चों, आपकी बुक में रेशे के गुण डायरेक्ट दिए हुए हैं, इन्हें प्राथमिक और द्वितीय गुण अलग-अलग नहीं दिए हुए हैं। लेकिन आप अगर इस तरह से समझें तो आपको इजी हो जाएगा कि जो रेशे के गुण हैं, जो प्रॉपर्टीज़ हैं फाइबर की, वो दो तरह की हैं। एक तो है प्राथमिक गुण यानी कि प्राइमरी प्रॉपर्टीज़, जो कि उसमें होना ज़रूरी ही ज़रूरी है, अनिवार्य है, ठीक है। और है सेकेंडरी प्रॉपर्टीज़, जिन्हें कस्टमर एक्सपेक्ट करता है कि वो गुण, द्वितीय गुण उसमें होने चाहिए। हम एक एक करके इनकी बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे अनिवार्य गुण है उसका कताई योग्य होना, यानी स्पिनेबिलिटी, यानी कि वो कताई के योग्य हो, क्योंकि अगर रेशे को हम स्पिन नहीं कर सकते, अगर उसकी कताई नहीं हो सकती, तो फिर उससे कपड़ा ही नहीं बनेगा। इसलिए ये इम्पॉर्टेंट गुण है जो रेशे में होना ही चाहिए। यह इसको सूत और कपड़े में सरलता से परिवर्तित करने वाली अनिवार्य विशेषता है, क्योंकि अगर रेशा कताई के योग्य होगा तभी आगे हम उसको सूत में यानी कि यान में बदल सकते हैं और फिर यान से उसे एफ यानी फैब्रिक यानी कपड़े में बदला जा सकता है, यानी ये इसकी अनिवार्य यानी कंपलसरी विशेषता है, ठीक है। अब ये जो लंबाई, मजबूती, नम्यता, रेशे की ऊपरी बनावट, ये क्या है इसकी प्राइमरी प्रॉपर्टीज। आप लिख सकते हैं ये रेशे के प्राथमिक गुण हैं, है ना। कौन से गुण हैं ये रेशे के प्राथमिक गुण। हम लंबाई की बात करें तो देखिए बच्चों, थोड़ा सा आपको कंसंट्रेट होके इस चैप्टर को समझना पड़ेगा कि रेशे जो हैं लंबाई और चौड़ाई के अनुपात में अगर हम बात करें इसके गुण की, तो दो तरह के रेशे होते हैं, ठीक है। एक तो होते हैं आपके लंबे रेशे, ठीक है, और एक होते हैं छोटे रेशे। तो जो लंबे रेशे होते हैं उन्हें हम कहते हैं फिलामेंट, और जो छोटे रेशे होते हैं उन्हें हम कहते हैं स्टेपल। क्या कहते हैं उन्हें हम, आगे इसकी हम डिटेल से बात करेंगे, एक बार हम शॉर्ट में बात कर लेते हैं। छोटा रेशा है, हमने क्या बोला, स्टेपल, है ना, और लंबा रेशा है उसको हमने बोला फिलामेंट। अब होता क्या है फर्क दोनों में, जो छोटा रेशा है जिसे हम स्टेपल बोलते हैं, उससे जो कपड़ा बनता है वो बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का नहीं बनता, लेकिन फिलामेंट यानी कि जो लंबा रेशा है उससे जो कपड़ा बनता है वो अच्छी क्वालिटी का बनता है, क्योंकि लंबे लंबे जब रेशे होंगे उनको जब आपस में जोड़ा जाएगा फैब्रिक बनाने के लिए, सूत बनाने के लिए, तो उनमें गांठें कम आएंगी और कपड़ा अच्छा बनेगा। तो ये फ़र्क है फिलामेंट और स्टेपल में। हम बात करें उसकी मजबूती की यानी स्ट्रेंथ। देखिए, जब रेशे से सूत बनता है, सूत से कपड़ा बनता है, तो उसे बहुत सारे झटके, खिंचाव, तनाव को सहना पड़ता है। तो अगर रेशे में मजबूती नहीं है, वो खिंचाव को, झटकों को, तनाव को नहीं सह सकता, तो फिर उससे हम आगे ना ही सूत बना सकते हैं, ना ही फिर उससे कपड़ा बनता है। इसलिए मजबूती यानी स्ट्रेंथ इसका प्राथमिक गुण है। उसके बाद है नम्यता यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी। देखिए, रेशा जो होता है उससे फिर सूत बना, फिर कपड़ा बना, तो उससे बहुत सारे चरणों से होकर गुजरना पड़ता है। आपने देखा होगा घर पे हम कपड़े धोते हैं, उन्हें मोड़ते भी हैं, उन्हें झटकते हैं, फिर उन्हें सुखाते हैं और बहुत सारे। तो अगर उसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है तो वो कपड़ा फट जाएगा। और है रेशे की ऊपरी बनावट, आप छूकर देखते हैं ना, कोई सतह कठोर होती है, कोई कपड़ा मुलायम होता है, हर रेशे का जो स्पर्श है वो अलग-अलग होता है। तो ये सारे के सारे क्या हैं, उसके प्राथमिक गुण हैं जो उसमें होने ही चाहिए, यानी ये प्राइमरी प्रॉपर्टीज़ है। अब हम बात कर लेते हैं इसके द्वितीय गुणों की, यानी कि सेकेंडरी प्रॉपर्टीज़ की। आप अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं क्योंकि आपकी बुक में ये नहीं दिया हुआ, ठीक है। ये क्या है, इसके द्वितीय गुण, किसके, रेशे के, यानी कि जिसे हम कहते हैं फाइबर, ठीक है। उपभोक्ता के संतोष की दृष्टि से रंग, चमक, भार, आर्द्रता, डाई अवशोषण, लोच जैसे गुण इसमें वांछनीय होते हैं। देखिए, अनिवार्य जो विशेषताएं थी वो रेशे में होनी ही होनी चाहिए, वो थे प्राथमिक गुण। ये जो विशेषताएं हैं ये उसमें अनिवार्य तो नहीं होने चाहिए, लेकिन ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है उपभोक्ता के संतोष की दृष्टि से, कंज्यूमर के सेटिस्फेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि ये विशेषताएं अगर रेशे में होती हैं तो वो उसे और ज़्यादा अच्छा बना देती हैं। जैसे हम बात करें सबसे पहले रंग की, यानी उसके कलर की, और हम बात करें चमक यानी लस्टर जिसे हम कहते हैं। बच्चों, आपने देखा होगा कि कुछ रेशे होते हैं उनमें बिल्कुल चमक नहीं होती और कुछ में बहुत चमक होती है। अगर हम इसका उदाहरण लें तो जो हमारा कॉटन होता है, सूती रेशा होता है, उसमें चमक बहुत कम होती है, है ना। हम बात करें रेशम की यानी सिल्क की, तो वो बहुत ज़्यादा चमकीला होता है। तो ये क्या होता है, चमकीला रेशा देखने में अच्छा लगता है, उससे जो वस्त्र बनता है वो भी चमकीला बनता है। हम बात करें उसके भार की, कई रेशे काफ़ी भारी होते हैं और कई रेशे काफ़ी हल्के होते हैं। आर्द्रता यानी कि मॉइस्चर अब्जॉर्बेंस, देखिए आर्द्रता से हमारा यहाँ क्या आशय है कि रेशे में जो जल को अवशोषित करने की क्षमता है वो कितनी है, क्योंकि अगर रेशे में जल को अवशोषित करने की क्षमता अधिक है तो उससे जो कपड़ा बनेगा वो पसीना सोखने की दृष्टि से बहुत ही अच्छा माना जाता है। आपने देखा होगा गर्मियों में हम अक्सर सूती वस्त्र ही पहनते हैं, क्यों? क्योंकि सूती वस्त्र में पसीने को सोखने की क्षमता काफ़ी अधिक होती है। और अगर हम बात करें डाई अवशोषण, देखिए जो आर्द्रता है वो भी लगभग इसी से संबंधित है। कपड़े में जल को सोखने की अगर क्षमता अच्छी है या रेशे में हम कहें तो जब उस पर रंगाई की जाती है, डाई की जाती है, उस वक्त भी ये विशेषता बहुत काम आती है। और लोच, बच्चों देखिए आपने देखा होगा कुछ फैब्रिक्स ऐसे होते हैं जो स्ट्रेच होने के बाद वापस उसी अवस्था में आ जाते हैं और कुछ फैब्रिक ऐसे होते हैं जो आसानी से फट जाते हैं या रेशे आसानी से टूट जाते हैं। हम जो एक्सरसाइज के दौरान कपड़े पहनते हैं, आपने देखा होगा कि वो काफ़ी स्ट्रेचेबल होते हैं और आसानी से फटते नहीं हैं। तो ये सारी की सारी क्या विशेषताएं हैं उसकी? द्वितीयक विशेषताएं हैं, द्वितीयक गुण हैं। और भी देखिए कपड़े की देखभाल और अनुरक्षण को प्रभावित करने वाले कारक। अनुरक्षण यानी मेंटेनेंस। जब भी हम मार्केट से कोई कपड़ा खरीदते हैं तो हम ये देखते हैं कि आगे हम जब उसे धोएंगे तो ऐसा ना हो कि उसका कलर निकल जाए, या हमें उसकी देखभाल कैसे करनी है, उसको मेंटेन कैसे करना है। जैसे अपघर्षण, ऐसा तो नहीं है जरा सी रगड़ लगी और कपड़ा फट गया है ना। उसके बाद है प्रतिरोधक क्षमता, रसायन, साबुन, डिटर्जेंट, ताप आदि का प्रभाव, जैविक जीवों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता भी उपभोक्ता के लिए महत्वपूर्ण है। यानी जब हम कपड़ा खरीदते हैं, कोई भी कंज्यूमर है, उपभोक्ता है, कपड़ा खरीदते वक्त इन सब चीज़ों का ध्यान रखता है। क्या ध्यान रखता है कि कुछ कपड़े जो ऐसे होते हैं जिनमें ताप सहने की क्षमता बिल्कुल नहीं होती है और कुछ कपड़े काफ़ी अधिक ताप को सह लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा जब हम सूती वस्त्रों पर प्रेस करते हैं, आयरन करते हैं, उनकी इस्त्री करते हैं, तो हम काफ़ी अच्छे टेम्परेचर पे यानी हाई टेम्परेचर पे करते हैं, क्योंकि सूती वस्त्रों की जो ताप सहने की क्षमता होती है वो अधिक होती है। और कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जिनकी ताप सहने की क्षमता बिल्कुल कम होती है, उन्हें हम काफ़ी कम टेम्परेचर पे उनको इस्त्री करते हैं या प्रेस करते हैं। और वहीं कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जिनकी ताप सहने की क्षमता बिल्कुल नहीं होती और उन कपड़ों को हम फिर इस्त्री भी नहीं करते हैं। ऐसा ही होता है कुछ कपड़े हम धूप में नहीं सुखा सकते, उनका रंग तुरंत उड़ जाता है, कुछ कपड़े आसानी से धूप में सुखाए जा सकते हैं, तो ये उनकी ताप सहने की क्षमता होती है। कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जो आसानी से डिटर्जेंट को, साबुन का, रसायन का उन पर कोई प्रभाव अधिक नहीं पड़ता और कुछ कपड़े हमें केवल और केवल ड्राई क्लीन करवाने पड़ते हैं। वहीं अगर हम बात करें जैविक जीवों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता, तो कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जिनमें आसानी से कीड़े भी लग जाते हैं। तो ये जो सारी की सारी विशेषताएं हैं, ये क्या हैं? इसकी द्वितीयक विशेषताएं जो उपभोक्ता के संतोष की दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। तो ये हमने बात की रेशे के गुणों की, यानी कि हमने बात की फाइबर की प्रॉपर्टीज़ की। एफ यानी फाइबर यानी कि हमारा रेशा। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ क्योंकि आप आगे कंफ्यूज हो जाएंगे कि रेशा क्या होता है, सूत क्या होता है। ठीक है, अब अगले वीडियो में हम बात करेंगे इसका क्लासिफिकेशन यानी कि वर्गीकरण। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.